नमस्ते दोस्तों, जोहार, मैं Abhishek Chakraborty आप सभी का फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आज जो है क्लास 12 का ईटीपी का एग्जाम था और मैंने जो आप लोग को इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का सीरीज बताया था दोस्तों, उससे काफी सारे क्वेश्चंस देखने को मिले, चाहे वो ऑब्जेक्टिव हो और सब्जेक्टिव हो। जिन्होंने वो वीडियो देखा है उनका स्कोर अच्छा होने वाला है। तो एक एक करके आप लोग आंसर्स को मिलाते चलिए और लास्ट में आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आपका कितना आंसर करेक्ट हुआ है। तो चलिए दोस्तों पहला क्वेश्चन देख सकते हैं क्या पूछा गया है, प्लानिंग is. तो दोस्तों आप लोगों को बताया गया था ये अल्पकालीन होता है, मध्यकालीन और दीर्घकालीन, यानी शॉर्ट टर्म, मिडिल टर्म और लॉन्ग टर्म सभी के लिए होता है। तो ऑप्शन 4 जो होगा करेक्ट हो जाएगा, यानी दोस्तों सभी अवधियों के लिए जो है ये बिल्कुल करेक्ट होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों देख सकते हैं क्या पूछा गया है, नेट डिबेंचर आर। तो दोस्तों नेट डिबेंचर कैसा होता है, मैंने बताया था आप लोग का क्या अनसिक्योर्ड होता है, यानी आरक्षित होता है। ठीक है, तो ये आपका करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों, क्या पूछा गया है, टोटल कॉस्ट इंक्लूड्स। तो टोटल कॉस्ट जो है क्या इंक्लूड करता है दोस्तों, यहाँ पे जितने भी ऑप्शंस देख रहे हो वो सभी करेक्ट है दोस्तों, आपका ऑल ऑफ this जो होगा करेक्ट हो जाएगा, चाहे मुख्य लागत हो, कारखाना लागत हो, उत्पादन लागत हो, सभी जो है यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 4 देख सकते हैं दोस्तों क्या पूछा गया, which of the following factor affects market assessment. तो दोस्तों यहाँ पे मार्केट असेसमेंट को कौन सा फैक्टर अफेक्ट करता है, तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका माइक्रो एनवायरनमेंट जो होगा यहाँ पे आपका करेक्ट हो जाएगा। यहाँ अगर नॉट दिया रहता तब आपका होता दोस्तों डिमांड करेक्ट होता, लेकिन यहाँ पे आपका मार्केट असेसमेंट पूछा है तो आपका मार्केट जो यहाँ पे माइक्रो एनवायरनमेंट है वो आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को थोड़ा समझने वाला क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों, क्या पूछा गया है, marketing expenditure is a burden on. तो मार्केटिंग एक्सपेंडिचर जो है बर्डन है किसके ऊपर, तो दोस्तों 5 नंबर का जो है करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, कंज्यूमर के ऊपर। ठीक है, ऑप्शन नंबर 3 जो होगा करेक्ट हो जाएगा, यानी आपका उपभोक्ता पर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं दोस्तों, क्या पूछा गया, depreciation on plant and machinery is. तो क्लास 11 में भी आप लोग पढ़े हैं कि depreciation on plant and machinery is जो है दोस्तों आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, 6 का जो है करेक्ट आंसर होगा option number 3, no flow fund. ठीक है, चलिए देखते हैं आगे क्वेश्चंस को। यानी दोस्तों ये जो है आपका ऑप्शन 3 जो है कोष प्रवाह नहीं, इसमें हो जाएगा करेक्ट आंसर। 7 नंबर देख सकते हैं दोस्तों क्या पूछा गया, ये क्वेश्चन जो है मैंने मॉर्निंग में भी बताया था और आप लोगों को कल जो 120 वाला क्वेश्चन जो सीरीज दिया था उसमें भी है कि मैनेजमेंट is a profession, तो दिस स्टेटमेंट इज, तो मैंने बार बार बताया था कि अमेरिकन मैनेजमेंट एसोसिएशन जो होगा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, प्रबंध पेशा है, ये किसका कथन है, अमेरिकन प्रबंध एसोसिएशन का जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये आप लोग का मॉडल पेपर में क्वेश्चन था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया दोस्तों क्या, which of the following is an element of seeing the opportunities. ठीक है, तो यहाँ आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, देखिए अवसर बोध वाला मैंने सब्जेक्टिव में भी कराया था और ऑब्जेक्टिव में भी, तो यहाँ जो है करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर 8 का जो है दोस्तों करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे जितने भी ऑप्शंस देख रहे हैं वो सभी करेक्ट है, यानी इनमें से सभी जो होगा करेक्ट हो जाएगा। मैंने जो है इन सभी फैक्टर के बारे में आप लोगों को सब्जेक्टिव में बताया था, चाहे वो इनोवेटिव क्वालिटी हो या आपका insight to into the changes हो या एबिलिटी टू जो है, यह सभी ऑप्शंस जो है समझ की शक्ति, आपका परिवर्तन का पर नजर, न, न परिवर्तनीय गुण जो है ये सभी करेक्ट है, तो इनमें से सभी हो जाएगा करेक्ट। वेंचर कैपिटल कंटेंट्स, तो वेंचर कैपिटल कंटेंट्स क्या करता है दोस्तों, उद्यमी पूंजी में रहता है, तो उद्यमी पूंजी में जो है आपका रहता है। क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका हाई रिस्क जो है, उच्च जोखिम जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल करेक्ट है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ आपका उच्च जोखिम जो है करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, question number ten, the dash of business also determines the form of organisation. तो दोस्तों इसका क्या होगा, साइज जो होगा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों, आकार जो है यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। प्रोजेक्ट इज प्रिपेयर्ड, तो प्रोजेक्ट इज प्रिपेयर्ड दोस्तों, तो प्रोजेक्ट इज प्रिपेयर्ड इलेवन का जो है करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बाय ऑल जो होगा दोस्तों यहाँ पे आपका करेक्ट हो जाएगा, बाय ऑल ऑफ देम जो होगा यहाँ पे आपका करेक्ट हो जाएगा, इलेवन का करेक्ट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, यहाँ पे इनमें से सभी जो होगा दोस्तों करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों, क्या है, ए प्रोजेक्ट इज, तो एक परियोजना है दोस्तों, ये मैंने मॉर्निंग बताया था, इसको एक बार आप लोग देख के जाइएगा। और टेलीग्राम में मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस को वहां पे शेयर भी किया था, जिन्होंने उस क्वेश्चंस को देख के गया उनका सब्जेक्टिव में बहुत अच्छा गया होगा, ठीक है। तो आप लोग टेलीग्राम में नहीं ज्वाइन किया तो वहां पे जरूर ज्वाइन कर जाइएगा, कुछ भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स होती है या कुछ भी एग्जाम से रिलेटेड कुछ नोट्स होता है तो मैं वहां पे प्रोवाइड कर दिया करता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे जो आपका क्वेश्चन पूछा गया था एक प्रोजेक्ट इज, तो बारह का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, क्लस्टर। कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल करेक्ट होगा, क्लस्टर ऑफ एक्टिविटीज, ठीक है, यानी गतिविधियों का समूह बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है प्रेरणाएं संबंधित नहीं है, नहीं है पूछा गया दोस्तों, तो यहाँ पे आपका क्या क्या मैंने बताया था, लमसम पेमेंट जो है यहाँ पे ऑप्शन नंबर फोर करेक्ट हो जाएगा, यानी एक मुश्त भुगतान से, ठीक है। तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, प्रेरणाएं जो है संबंधित नहीं है एक मुश्त भुगतान से। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया, ये क्वेश्चन भी मैंने कराया हुआ था, नेट वर्किंग कैपिटल मीन्स दोस्तों, तो मैंने बताया था करंट एसेट्स माइनस क्या होता है, current liability. Working capital equals to क्या बताया था, करंट एसेट्स माइनस क्या होता है दोस्तों, करंट लाइबिलिटीज जो होगा, ये करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। यहाँ पे पूछा गया फिफ्टीन पे, फिफ्टीन नंबर का जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा, यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों, option number three implementation period जो होगा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों गर्भविधि जो है संबंधित है, ऑप्शन नंबर थ्री जो है बिल्कुल करेक्ट है दोस्तों। यहाँ पे आप लोग इसको टिक आउट किए हैं, जिनका सही है वो लोग का बिल्कुल यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा क्रियान्वयन अवधि से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों, question number sixteen, which of the following factor is considered while selecting a product और सर्विस, ठीक है। तो यहाँ पे जब हम प्रोडक्ट और सर्विस का बात करते हैं दोस्तों, तो इन सभी चीज़ों का हम ध्यान रखते हैं। मैंने बताया था जब मॉडल सेट वाला क्वेश्चन का आपको बता रहे थे इंक्लूड करके एक सौ बीस वाला पे, तो ऑल ऑफ दिस जो होगा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, यानी इनमें से सभी जो है करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया selection of enterprises depends on, तो दोस्तों यहाँ पे आपका सत्रह का करेक्ट आंसर हो जाएगा option number three self ability of entrepreneur. मैंने बार बार इसको आप लोग को बताया था, तीन सेट कंबाइन करके जो वीडियो एक सौ बीस वाला बनाया था, ठीक है। तो साहसी की स्वयं पर योग्यता जो है यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा।
देखिए ये भी क्वेश्चन आप लोग को कराया हुआ क्वेश्चन में से था, the the term fund use in flow fund flow analysis means. तो दोस्तों यहाँ पे आपका ऑप्शन फोर जिन्होंने टिक किया बिल्कुल करेक्ट है, excess of current assets over current liabilities जो है यह करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों, क्या पूछा गया है, external environment is composed of forces that have general influence on, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 19 का जो है दोस्तों ऑप्शन नंबर वन इंटरप्राइजेस बिहेवियर जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, उपक्रम का व्यवहार पर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 20 देख सकते हो दोस्तों, क्या पूछा गया, which of the following is not an operational expenses. तो प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस जो है रिटर्न ऑफ, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर टू जो होगा यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों, क्या पूछा गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे देख सकते हैं, market demand is also known as. तो दोस्तों मैंने क्या बताया था, डिमांड फोरकास्टिंग यानी मांग की भविष्यवाणी, बाजार की मांग को जो है निम्न निम्नलिखित में से क्या कहते हैं, तो मांग की भविष्यवाणी कहते हैं, डिमांड फोरकास्टिंग, ये ऑलरेडी बताया हुआ क्वेश्चन में से है। चलिए देख लेते हैं आगे क्या क्वेश्चन पूछा गया, अंशदान है। तो दोस्तों अंशदान क्या होता है, तो आप लोग को जो है क्लासेस पे बताया गया था, सेल्स लेस वेरिएबल कॉस्ट जो होगा आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर टू जो है बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पे क्या बोला गया, फैक्टर जो है दोस्तों यहाँ पे बोला गया, आप लोग क्वेश्चन को देख सकते हैं यहाँ पे कि कारक प्रबलता जो है अविन्यस्त जो है परियोजनाएं होती है, तो क्या होती है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर जो है बोथ, ठीक है। पूंजी प्रबल परियोजना और जो है श्रम गहन परियोजना दोनों ही जो है यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा वन और टू, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, डीपीआर इज एन. तो डीपीआर जो है दोस्तों क्या है, तो दोस्तों मैंने बताया था एक्शन प्लान होता है डीपीआर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों, the activities included in a business planning are. तो यहाँ पे जो है दोस्तों आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव का जो है दोस्तों करेक्ट आंसर देख सकते हैं, इसका भी हो जो होगा ऑप्शन नंबर टू, ठीक है। यहाँ पे ट्वेंटी फाइव का ऑप्शन नंबर टू नहीं, यहाँ पे जितने भी ऑप्शंस दिए गए हैं व्यवसाय योजना के अंतर्गत, चाहे वो संगठन नियोजन हो, श्रम शक्ति का आवश्यकता का नियोजन है या परियोजना कार्य का नियोजन है, ये सभी ऑप्शन करेक्ट होगा दोस्तों, इसलिए इनमें से सभी ऑल ऑफ दिस जो होगा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, which of the following are the kind of sources and their sources, ठीक है। तो यहाँ पे जो ट्वेंटी सिक्स है दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number four, all of this जो होगा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, the characteristics of a good brand are पूछा गया, इज और आर दिया गया, यानी आप लोगों को फंसाने के लिए दिया गया था कि इज देख के किसी एक पर टिक करना है, तो दोस्तों ऐसा नहीं है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन का भी जो है यहाँ पे जितने ऑप्शंस है वो सब मैंने बताया था कि शॉर्ट नेम होना चाहिए ब्रांड का, नाइकी का एग्जांपल देके मैंने बताया था, वो अट्रैक्टिव भी होना चाहिए और मेमोरेबल भी होना चाहिए, ठीक है। यानी ऑल ऑफ दिस जो होगा दोस्तों यहाँ पे आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए ये क्वेश्चन मैंने आप लोगों को बताया था, वो एक सौ बीस वाले क्वेश्चन में काफी ज्यादा क्वेश्चन आप लोगों को देखने मिला है। I D B I was establish in the year, तो दोस्तों ये आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, नाइनटीन सिक्सटी फोर जो होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, question number twenty nine, which of the following is not problem of expansion of business, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे ट्वेंटी नाइन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, option number four trend of demand जो होगा आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए आप लोग देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, थर्टी नंबर पे क्या दिया गया, The rate dividend on preference share is, तो the rate dividend on preference share क्या होता है, हमेशा फिक्स रहता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। 31 पे क्या दिया गया है, with which of the following is important for environment. दोस्तों विच ऑफ द फॉलोइंग पूछा गया है, तो एनवायरनमेंट के लिए जो है आपका कौन कौन से कारक जो है महत्वपूर्ण कारक है, तो यहाँ पे जितने ऑप्शंस देख रहे हैं दोस्तों 31 पे, वहाँ पे आपके सभी ऑप्शंस बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। यानी ऑप्शन नंबर 4 जो होगा दोस्तों यहाँ पे आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, 32 पे पूछा गया है the process of production design is divided into, ठीक है। तो कितने डिवाइड किया गया दोस्तों, तो आप लोगों को बताया गया था 2 कैटेगरीज पे डिवाइड किया गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों, करंट एसेट्स इंक्लूड, तो करंट एसेट्स क्या इंक्लूड करता है दोस्तों, तो 33 का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा डेटर, ठीक है। तो और बाकी जो ऑप्शंस दिए गए दोस्तों ये सब फिक्स एसेट्स के अंतर्गत आते हैं, तो ये सब जो है नहीं होगा। आपको पूछा गया करंट एसेट्स में कौन आएगा, तो डेटर हो जाएगा, ठीक है। जो डेली आपका क्या होता है, हर दिन चेंजेस होता है, और जो आपका हमेशा के लिए फिक्स रहता है कि कुछ सालों के बाद उसमें चेंजेस देखने को मिलता है, तो आपका आ जाएगा किसमें दोस्तों, फिक्स एसेट्स में। लेकिन डेटर्स जो है आपका किस पे आता है दोस्तों, आपका करंट एसेट्स पे आता है, ठीक है। और क्या क्या करंट एसेट्स पे आता है वो सब आप लोग को मालूम है। अकाउंट्स वाले क्वेश्चंस पे तो आप लोग अच्छे से किए होंगे, बेसिक क्वेश्चंस है। Which of the following is a type of opportunity, तो दोस्तों जो ये इसका करेक्ट आंसर, जो करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों, 34 का बिल्कुल करेक्ट आंसर जो होगा यहाँ पे आपका बोथ जिन्होंने टिक आउट किया बिल्कुल करेक्ट होगा। ये दोनों आप लोग को बताया गया था। Existing opportunities in the environment भी करेक्ट है और क्रिएटेड अपॉर्चुनिटीज ये भी दोनों करेक्ट है, ठीक है। तो बोथ 1 एंड 2 करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों, क्या पूछा गया है 35 पे, the purpose of advertising is, तो the purpose of advertising is पूछा गया दोस्तों, तो ये जब जितने भी ऑप्शंस दिए गए वो सभी करेक्ट है, तो ऑल ऑफ दिस जो होगा यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इनमें से सभी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से 35 में आप लोगों ने कितना स्कोर किया आप लोग जो है कमेंट करके बताइए। आप लोग को वीडियोस के द्वारा कितना हेल्प मिला वो भी नीचे कमेंट करके बताइएगा, सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव से। अगर आप लोग चाहते हैं कि आगे भी मैं वीडियोस बनाऊं किसी सब्जेक्ट को लेकर तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा, आप लोग को उस सब्जेक्ट का भी जो है जल्द से जल्द वीडियो प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा। तो आशा करता हूं दोस्तों आज का वीडियो आप सबको पसंद आया होगा, पसंद आया तो बिल्कुल लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलें। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।